कहानी शुरू होती है एक कार रेस से, जिसे हर साल की तरह Archie जीत चुका था। इसी वजह से इसके बहुत से फैंस थे, जिनमें से एक Zhi भी था, जो कि मूवी का मेन कैरेक्टर भी है और Archie की तरह ही एक दिन कामयाब रेसर बनना चाहता है। इसी पैशन के चलते वो अपनी छोटी सी स्कूटी से रेसिंग प्रैक्टिस भी करता रहता था, जिससे अपना फायदा कम और दूसरों का नुकसान ज्यादा कर देता था। कोई भी उसकी इन हरकतों से खुश नहीं था, लेकिन फिर भी उसने कभी हार नहीं मानी थी। उसकी ये मेहनत कैसे रंग न लाती। एक दिन जब एक लड़की उसे प्रैक्टिस करते हुए देखती है तो उससे इम्प्रेस हो जाती है। उसे Zhi की स्किल्स बहुत अच्छी लगती हैं। इससे पहले कि ये दोनों यहाँ ज्यादा बात कर पाते, गुस्से में Zhi की दादी उसे घसीटते हुए यहाँ से घर ले गई थी, क्योंकि ये उनकी मेडिटेशन का वक्त था और अपने शौक में Zhi हमेशा भूल जाया करता था। इसे इन सब में कुछ खास इंटरेस्ट नहीं था, पर दादी कहा करती थी कि ये उनके लिए बहुत ज़रूरी है। ये मेडिटेशन उनका फोकस अच्छा करने में मदद देती है, जिसकी वजह से ये लोग अपने इर्द गिर्द में तेजी से होने वाले कामों और हरकतों को स्लो मोशन में देख सकते थे और उन पर ज्यादा फोकस कर सकते थे। दादी हमेशा से चाहती थी कि Zhi मेडिटेशन पे ज्यादा ध्यान दे और रेसिंग से दूर रहे, क्योंकि उसकी मॉम भी एक रेसर थी, पर अपनी लापरवाही और रेसिंग के इस शौक ने उनकी जान ले ली थी। अब वो नहीं चाहती थी कि Zhi भी उनसे दूर चला जाए, इसीलिए वो किसी भी हाल में Zhi को रेसिंग में हिस्सा नहीं लेने देती थी। लेकिन यहाँ Zhi को एक दिन एक लोकल रेस में हिस्सा लेने का मौका मिल जाता है, लेकिन रेस ना आने की वजह से रेस जीतना तो दूर, उसकी गाड़ी रेसिंग ट्रैक से उतरकर ही बाहर चली जाती है। वो बुरी तरह हार जाता है और इसीलिए अब वो बहुत ज्यादा मायूस हो चुका है। तभी यहाँ पर उसे इस रेस का मैनेजर मिलता है जिसका नाम है Gnash। वो किसी जमाने में खुद भी एक रेसर रह चुका था। वो Zhi को समझाने की कोशिश करता है कि कोई बात नहीं, तुम हारे ही तो हो, तुम दोबारा कोशिश कर सकते हो। वो Zhi को बहुत बहलाने की कोशिश करता है, पर उदास Zhi यहाँ से अपने घर जा चुका है। शायद इस हार ने उसके सर से रेसिंग का भूत भी उतार दिया है। अब अगली सुबह हम उसे अपनी दादी के साथ मेडिटेशन करते हुए देख रहे थे। तभी अचानक उसके घर की जमीन हिलने लगती है। बाहर जाने पर पता चलता है कि कोई उनके घरों को गिराने आया था, क्योंकि इस जगह पर Archie नाम के रेसर का एक होटल बनने वाला था। ये नोटिस देखकर Zhi को यकीन ही नहीं आता। Zhi बहुत परेशान होता है और अपने घर को, इस गांव को बचाने के लिए वो Archie से मिलने के लिए उसके घर चला जाता है। यहाँ आते ही उसे घर पे बहुत सारी ट्रॉफीज नजर आई थी जो कि Archie ने रेसिंग में जीती थी। ये देखकर Zhi उससे और भी इम्प्रेस हो रहा था। खैर वो यहाँ उससे इम्प्रेस होने नहीं बल्कि बात करने के लिए आया था। और जब वो Archie से अपने गांव को ना गिराने की बात करता है तो Archie उसे ये कहकर मना कर देता है कि वो जगह तो टूट कर रहेगी, क्योंकि वहाँ पर बनेगा मेरा आलीशान होटल जिसमें मैं बहुत पैसा कमाऊंगा। Zhi को यहाँ उसकी खुदगर्जी बहुत बुरी लगी थी। बातों ही बातों में यहाँ Zhi को पता चलता है कि Archie ने आज तक सभी रेस जीती हैं सिवाय सिल्क रेस के, और अब वो इसमें हिस्सा लेने वाला है। Zhi जो कि इस वक्त हर हाल में अपने गांव को बचाना चाहता है, वो बगैर सोचे समझे यहाँ पर Archie को चैलेंज कर देता है। वो उसे एक शर्त रख देता है और कहता है कि मैं तुम्हें सिल्क रेस में जीतने नहीं दूंगा, और अगर तुम जीत गए तो तुम जो चाहे कर सकते हो, पर अगर मैं जीत गया तो तुम्हें मेरा गांव छोड़ना पड़ेगा। Archie को Zhi पर बहुत हंसी आती है क्योंकि वो Zhi को एक बच्चा समझ रहा था और एक बच्चे की इतनी हिम्मत कि वो उसे चैलेंज करे, ये बात तो Archie की इज्जत पे बनाई थी। और अब वो Zhi को नीचा दिखाने के लिए इस चैलेंज को कबूल कर लेता है। अब Zhi भी गांव वापस आकर पछता रहा है कि उसने ये क्या कर दिया। उसे तो रेस के बारे में ठीक से कुछ पता भी नहीं है। उसे परेशान बैठा देखकर Gnash उसके पास आकर उसे पूछता है क्या हुआ। Zhi भी टेंशन में सारी बातें उसे बता देता है और Gnash भी थोड़ा घबरा कर उसे सिल्क रेस के बारे में बताता है जो कि चार दिनों तक मुसलसल चलती है और इसमें रेसर्स को बहुत ही खतरनाक रास्तों से गुजरना पड़ता है और फिर कहीं जाकर किसी एक को जीत मिलती है। अब मसला ये था कि Zhi को तो एक आम सी रेस भी नहीं आती थी, लेकिन ये सिल्क रेस तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल थी। इसीलिए Gnash उसे अपने गैराज में लेकर आता है और उसे कहता है कि टेंशन ना लो, मैं तुम्हें सिल्क रेस के लिए तैयार कर दूंगा। यहाँ पर हमें ये सच्चाई भी पता चली है कि वो Zhi की इसलिए मदद करना चाह रहा है क्योंकि Zhi की मॉम उसकी दोस्त थी। अगला दिन होता है और हम देखते हैं कि Zhi अपनी दादी के पास आया है। वो अपनी दादी से कहता है आप परेशान ना हो, मैं इस गांव को कुछ नहीं होने दूंगा, मैं इस गांव को बचा लूंगा और इसी गांव को बचाने के सिलसिले में मुझे चंद दिनों के लिए इस गांव से दूर जाना है। दरअसल वो झूठ बोल रहा था, वो रेसिंग की ट्रेनिंग के लिए जा रहा था जिसके लिए उसकी दादी उसे हमेशा मना किया करती थी, लेकिन कहीं ना कहीं ये सच भी था क्योंकि रेस भी तो वो गांव के लिए ही लड़ रहा था। खैर अब हम देखते हैं कि Gnash ने उसकी ट्रेनिंग के लिए एक पुरानी कार के अंदर कुछ नए पार्ट्स लगा के उसे नए जैसा कर दिया है। यहाँ वो उसे एक रेस की रिकॉर्डिंग दिखाकर उसे ये भी बताता है कि उसे क्या-क्या गलतियाँ रेस के दौरान नहीं करनी और अब उसकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। अपने जुनून और टैलेंट की वजह से वो सब चीज़ें काफ़ी जल्दी सीख रहा था। यहाँ पता चलता है कि उसका दुश्मन Archie उस पर नजर रखे हुए है और वो Zhi को इतने अच्छे तरीके से ट्रेनिंग करता देखकर परेशान हो जाता है और किसी अननोन को ये काम देता है कि वो Zhi का ट्रेनिंग और रेस से ध्यान हटा दे। अब आज रेस का दिन भी आ गया है। Zhi और Archie के अलावा भी बहुत से रेसर थे इस रेस में। Zhi की कार इन सभी लोगों की कार से बहुत अलग थी क्योंकि Gnash ने उसे खुद बनाया था और वो खुद भी Zhi के साथ उसकी कार में ही बैठा था। इस रेस के दौरान बहुत से लोग रेस से बाहर भी जा चुके थे, लेकिन Zhi बगैर किसी को देखे आगे बढ़ा था। रास्ते में Gnash को एक ऐसे पुराने रेसर की कार नजर आती है जो हमेशा चीटिंग करके जीता था और इसी वजह से उसे बैन भी कर दिया गया था रेस से। आज भी शायद वो ऐसा ही करता। इसी सब की वजह से नैश और उसके दरमियान में लड़ाई शुरू हो जाती है। जी इतनी देर में यही खड़ा रहता है, यही रुका रहता है जितनी देर में नैश उस रेसर से लड़कर उसे हरा नहीं देता। इतने में ही यहाँ पर उसे वही लड़की मिलती है जो उसे पहली बार गाँव में भी मिली थी। हमें पता चलता है कि इसका नाम शेल्बी है और शेल्बी को यहाँ किसी और ने नहीं बल्कि जी के दुश्मन Archie ने ही भेजा है ताकि वो उसका ध्यान रेस से हटा सके। शेल्बी उसे कहती है कि मेरा बाइक खराब है। जी उसकी यहाँ पे मदद करता है और इसमें उसे रेस में थोड़ी सी और देर हो जाती है। खैर वो दोबारा रेस में हिस्सा लेता है। अब काफ़ी देर रुके रहने की वजह से वो बहुत से लोगों से पीछे था, लेकिन फिर भी वो हार नहीं मानता, बहुत तेज गाड़ी चलाता है। लेकिन शायद इस सब का फ़ायदा उसे कम हुआ था क्योंकि वो इस रेस में छठे नंबर पे आया था और इस रेस का विनर Archie बन चुका था। पर अभी फिक्र की बात नहीं थी, इस रेस के अगले भी बहुत से राउंड थे। अब रात होती है और शेल्बी दोबारा जी से मिलने के लिए आती है। यहाँ बातों ही बातों में शेल्बी को पता चलता है कि जी पैसे और नाम कमाने के लिए इस रेस को जीतना नहीं चाहता, बल्कि वो तो इस रेस को इसलिए जीतना चाहता है ताकि उसका गाँव बच जाए, वहाँ पे रहने वाले सभी लोगों का घर बच जाए। ये बातें सुनकर अब उसे बुरा लगने लगा था कि क्यों वो Archie की बात मान के जी को हराने की कोशिशों में थी। यहाँ ये लोग बातों ही बातों में काफी करीब आ जाते हैं और इसी दौरान जी को पता चलता है कि जिस रेसर से उनकी दोपहर में लड़ाई हुई थी वो रेसर अब काफी कमजोर रेसर्स को तंग कर रहा है और यहाँ पर भी उस रेसर से नैश लड़ रहा है। वो इस सारी लड़ाई को संभालने के लिए वहाँ पे जाता है। वो यहाँ सिचुएशन को जब समझने की कोशिश करता है तो अचानक से सारी चीजें स्लो मोशन में चली जाती हैं। ये सब उसी मेडिटेशन का असर था जो हर रोज वो अपनी दादी के साथ किया करता था। उसी मेडिटेशन की वजह से वो इस सारी चीजों पे इतना ज्यादा फोकस कर पा रहा था और ऐसे उसे मुश्किल ही नहीं होती उस रेसर को हराने में जो यहाँ पर सभी बाकी रेसर्स को तंग कर रहा था। इस टाइगर रेसर को हराने के बाद जी बाकी सभी रेसर्स का हीरो बन चुका था। रेस का अगला दिन आ जाता है। रेस शुरू ही होने वाली थी और जी यहाँ पे खड़ा हुआ बहुत ही हैरान था क्योंकि उसने रात जो कुछ भी किया था एक हीरो की तरह जैसे उसने सब रेसर्स को बचाया था उसकी वो वीडियो वायरल हो चुकी थी। सभी लोगों का वो एक ही दिन में हीरो बन चुका था और यहाँ पर सभी लोग जी के नारे लगा रहे थे। जी को इन सभी चीजों से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है और रेस स्टार्ट हो जाती है। आज उन्हें बर्फीली पहाड़ियों के ऊपर से होके जाना था। इस पहाड़ी पे काफी फिसलन थी। Archie तो किसी तरह इसको पार कर लेता है, लेकिन यहाँ पर जी की कार फिसल जाती है। तब नैश एक दरख्त से रस्सी बांधकर जी की कार को बचाने की कोशिश करता है और तभी जी देखता है कि उसी की तरह यहाँ पर बाकी सारे रेसर्स भी फंस गए हैं। उन सभी की कार्स भी फिसल रही हैं और ये पहाड़ी भी अब टूटने वाली है। वो लोग अगर जल्द ही इस बर्फीली पहाड़ी से ना उतरे तो ये सभी गिरकर मर जाएंगे। Zhi ये नहीं सोचता कि वो किसी रेस का हिस्सा था, उसे इन सबसे पहले जाकर जीतना है, बल्कि वो सबकी जान बचाने का सोचता है और रस्सी के साथ सभी की गाड़ियां अपनी गाड़ी से बांधकर बहुत मुश्किल से उन्हें यहाँ से निकालने की कोशिश में लग जाता है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस सारी चीजों के बारे में उसकी दादी को भी पता चल गया है, इस बारे में भी कि Zhi ने किसी रेस में हिस्सा लिया है और उसके सारे अच्छे कारनामों के बारे में भी। अब उसकी दादी इसीलिए उससे नाराज नहीं बल्कि उस पर फख्र कर रही थी। अब Zhi ने जहाँ इतने सारे लोगों की जान बचाई थी, इस वजह से वो इस रेस में भी लेट पहुंचा था। इस तरह Archie पहले नंबर पे आया था और Zhi तीसरे नंबर पे। मीडिया से बात करते हुए Zhi कहता है कि मुझे अपने ऊपर यकीन है, अभी आगे दो राउंड्स और बचे हैं, मैं ज़रूर उनमें अच्छा परफॉर्म करूंगा और पोजीशन ज़रूर लूंगा। दूसरी तरफ हम दिखाते हैं कि Archie अपनी आज की जीत की वजह से भी बहुत ज़्यादा खुश है। वो जीत का जश्न ही मना रहा है कि यहाँ पर उसके डैड आ जाते हैं। उसके डैड और भाई बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं क्योंकि Archie ने एक छोटे से बच्चे से शर्त लगाई है जिसका वीडियो वायरल हो चुका है और अगर Archie अब ये शर्त हार गया तो उसके डैड और उसके भाई के बिजनेस को भी बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। इसीलिए वो Archie को धमकी देकर चले जाते हैं कि अगर तुम हारे तो तुम्हें जायदाद में से एक पाई भी नहीं मिलेगी। इसी सारे गुस्से में Archie शेल्बी को कॉल करता है। वो उसे कहता है कि तुम क्या कर रही हो, अभी तक तुमने Zhi को डीमोटिवेट नहीं किया, तुम जाओ और उसकी कमजोरियां जानो और उसकी कमजोरियों को इस्तेमाल करके उसे डिस्ट्रैक्ट करो। जबकि दूसरी तरफ हम देख रहे थे कि Zhi और सारे रेसर्स भी एक पार्टी में थे। इसी पार्टी के अंदर कुछ लोग Zhi के पास आते हैं जो उसे ऑफर करते हैं कि तुम हमारे से नाइट्रो खरीद लो, नाइट्रो तुम्हारी कार की स्पीड को और तेज कर देगा। पर Zhi और Gnash दोनों के पास ही इतने पैसे नहीं थे। तभी यहाँ पर दो और रेसर्स आते हैं जिनकी बर्फ के मैदान में Zhi ने मदद की थी, इसीलिए वो यहाँ पे Zhi की मदद करते हैं और Zhi को अपने पैसों से नाइट्रो खरीद देते हैं। दूसरी तरफ यहाँ पे शेल्बी भी आ गई थी। वो Zhi को डांस के लिए कहती है और Zhi तो बहुत खुशी से मान जाता है। डांस करते हुए शेल्बी को Zhi की कमजोरियां जाननी थी, लेकिन ऐसा सब कुछ करते हुए उसे बुरा भी लग रहा था। उसका दिल उसे कह रहा था कि Zhi एक अच्छा इंसान है, Archie की बातों में आकर उसे Zhi को धोखा नहीं देना चाहिए। इसीलिए वो यहाँ पे सब कुछ छोड़कर Archie के पास चली जाती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हारा दिया काम नहीं करूंगी। लेकिन यहाँ पर Archie उसे ब्लैकमेल करने लगा था। दरअसल पहले Archie ने उस पर काफी सारे एहसान किए थे और अब शेल्बी का वक्त था उन एहसानों का बदला चुकाने का। इन्हीं बातों में Archie ये जान जाता है कि शेल्बी और Zhi एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं, जबकि ये दोनों ही नहीं जानते थे कि दूर से इन दोनों को Gnash देख रहा था। Gnash जो कि Zhi का साथी है वो अब ये जान चुका है कि शेल्बी कोई अच्छी लड़की नहीं है, बल्कि वो तो Archie की साथी है। लेकिन एक हकीकत तो वो भी नहीं जानता था कि शेल्बी अच्छी भी थी और वो Zhi से प्यार भी करती थी, और Archie भी इसी चीज को तो इस्तेमाल करना चाहता था।
और अब हम देखते हैं कि रेस का तीसरा दिन भी आ गया है। आज उन्हें पथरीले मैदानों में से होकर गुजरना था और यहाँ पर इससे पहले कि नैश आकर जी को कोई भी सच्चाई बताता शेल्बी के बारे में, यहाँ पर Archie खुद ही आकर जी को कहता है कि तुम शेल्बी से प्यार करते हो ना, लेकिन वो तो तुमसे प्यार नहीं करती, बल्कि वो तो मेरे साथ ही है और तुम्हें धोखा दे रही थी। जी ये सब बातें सोचकर परेशान हो गया था, लेकिन उसके साथ बैठा नैश उसे समझाता है कि तुम्हें अभी इन बातों पे फोकस नहीं करना, तुम अपना फोकस रेस पे रखो, आज तुम्हारे लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है। जी नैश की बात मान जाता है और अब वो अपने कार के नाइट्रो को ऑन करता है, जिसकी वजह से उसकी कार की स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और जल्द ही वो सारी मुश्किलों को पार करते हुए इस राउंड को जीत जाता है। सभी लोगों के साथ शेल्बी भी ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है और हमें पता चलता है कि Archie ने उसे अब बंदी बनाया हुआ है, यानी अब उसे किडनैप किया हुआ है। अब कार को बहुत ज़्यादा स्पीड पे चलाने की वजह से कार ज़्यादा हीटअप होकर ब्लास्ट हो चुकी थी। इस वजह से यहाँ नैश जी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहा था कि तुमने मेरी बात क्यों नहीं मानी, तुम भी बिल्कुल अपनी मॉम की तरह हो, वो भी जज्बाती थी, उन्होंने भी तुम्हारी तरह मेरी बात कभी नहीं सुनी। और यहाँ पहली बार जी ये जान पाया था कि नैश ही वो इंसान था जिसने उसकी मॉम को भी गाइड किया था, जिसने उसकी मॉम को भी रेसिंग सिखाई थी। बातों ही बातों में नैश और जी के दरमियान में लड़ाई हो जाती है और ये लोग अलग होने का फैसला करते हैं। जी इतना ज़्यादा डिमोटिवेट हो चुका था कि वो अगली रेस में हिस्सा लेने के लिए भी तैयार नहीं था। इन सारी बातों की खबर जी की दादी को पहुंच जाती है। उनको लगता है कि इस वक्त जी को उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। वो बगैर कुछ सोचे समझे शहर के लिए निकल जाती हैं, जबकि दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है Archie को, जिसके पास अब जी आया है। जी असल में उसे ये बताने आया था कि वो इस रेस को छोड़कर जा रहा है, यानी वो सीधा सीधा हार जाएगा और शर्त के मुताबिक Archie प्लीज उनके गांव को खराब ना करे, उनके गांव को तबाह ना करे। इसके बदले Archie जो कहेगा जी करने को तैयार होगा। जी पूरी जिंदगी के लिए Archie की गुलामी करने को भी तैयार था। यहाँ पे यहाँ पर जी को शेल्बी भी दिख जाती है। वो शेल्बी से पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, जिस पर Archie जी को और जलस करने के लिए कहता है कि ये मेरे साथ ही रहती है और मेरे लिए ही काम करती है और मैंने ही शेल्बी को हायर किया था तुम्हें रेस से डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, और देखो मेरा काम पूरा हो गया। ये जानकर जी की जो बची कुची हिम्मत थी वो भी जवाब दे गई थी। वो यहाँ से चला जाता है। जी पूरी तरह से हार मान चुका था, वो अब कुछ भी नहीं करना चाहता था। जबकि दूसरी तरफ नैश भी अब जी के हार मानने की वजह से गांव वापस जा रहा था। वो जब बस स्टैंड पे खड़ा होता है और बस आती है तो यहाँ पर बस में से जी की दादी निकलती है, जो उसे समझाती है कि इस वक्त नैश जी को तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत है, तुम उसके पास जाओ, उसे मोटिवेट करो रेस के लिए। सीन कट होकर हमें दिखाया जाता है कि दिन भी चढ़ चुका है, एक घंटे बाद चौथा दिन रेस का शुरू होने वाला है, लेकिन जी इस रेस में हिस्सा लेने के लिए तैयार नहीं। और तभी यहाँ पर एक रेसर आकर जी को बताता है कि उनका एक साथी रेसर के पास बहुत से बेबीज हुए हैं, इस वजह से वो रेस में हिस्सा नहीं ले सकता। यहाँ पर जब जी भी सभी रेसर्स को बताता है कि वो भी रेस में हिस्सा नहीं ले रहा, तो सारे रेसर्स उसे मोटिवेट करते हैं कि तुम्हें रेस में हिस्सा जरूर लेना चाहिए, तुम कामयाबी के इतने करीब पहुंचकर अपने रास्ते नहीं बदल सकते। उनकी इन्हीं बातों के दौरान यहाँ पर शेल्बी भी आ जाती है। शेल्बी उसे यहाँ आकर अपने हर उस काम के लिए माफ़ी मांगती है जिसकी वजह से उसे दुख हुआ था। वो कहती है कि मैं Archie को छोड़ आई हूँ और अब मैं कभी वो काम नहीं करूँगी जिससे तुम्हें दुख होगा। ऐसे ये दोनों साथ मिल चुके थे। ये दोनों यहीं पे एक दूसरे को प्रपोज कर देते हैं और बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं। फाइनली Zhi भी अब तैयार हो गया था कि वो रेस के आखिरी दिन में जरूर हिस्सा लेगा, लेकिन अब मसला ये था कि Zhi के पास तो कोई कार ही नहीं थी। तब Gnash और शेल्बी मिलकर उसे एक कार का भी इंतजाम कर देते हैं। यहाँ से बाहर जाने पर Zhi देखता है कि उसकी दादी भी यहाँ पर आ चुकी हैं। वो उसे डांटने नहीं बल्कि रेस के लिए मोटिवेट करने के लिए आई थी। वो उस पर बहुत फख्र कर रही थी और ये सारी चीजें जानकर Zhi को और भी ज्यादा खुशी होती है। फाइनली अब रेस भी शुरू हो जाती है। सभी लोग इस रेस को जीतने की कोशिश में थे, जबकि Archie यहाँ पर चीटिंग कर रहा था। वो हमेशा चीटिंग से ही जीतता था, लेकिन उसकी चीटिंग का Zhi पर ज्यादा असर नहीं होता क्योंकि Zhi अपने टैलेंट की मदद से इस रेस में उससे आगे जा रहा था। अब इन दोनों के सामने एक ऐसा रास्ता आता है जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। रेस का ये पार्ट मुकम्मल करना जैसे सभी के लिए नामुमकिन था, लेकिन Zhi यहाँ पे हार नहीं मानता। अपनी पूरी हिम्मत और ताकत दिखाते हुए कार को रेस देता है और बहुत ही बहादुरी से उन सारे खतरनाक रास्तों को पूरा करते हुए वो किसी तरह Archie से पहले फिनिश लाइन तक पहुंचकर इस रेस को जीत जाता है। फाइनली अब Zhi जीत चुका था, Archie हार चुका था। अब Archie पहले तो शर्त के मुताबिक Zhi के गांव को कुछ नहीं कर सकता था और दूसरा अब Archie के हारने की वजह से उसके डैड और उसके भाई भी उसे छोड़ने वाले नहीं थे। ऐसे Zhi का रेसर बनने का सपना भी पूरा हो गया था और उसका गांव भी उस बुरे Archie के हाथों बच गया था। जिसके बाद अब फाइनली हम इन सबको गांव में देखते हैं। Zhi, Zhi की दादी, शेल्बी और Gnash मिलकर इस जीत का जश्न मनाते हैं। वो बहुत खुश थे और उनको खुश दिखाते हुए ये कहानी यहाँ ख़त्म हो जाती है।